जय भोले शंकर जी की। सभी को सादर प्रणाम। मैं पंजाब से आपका लखविंदर सिंह। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा असूल बताने जा रहा हूं जो कि हर पिता, हर राजपूत पिता, हर ठाकुर साहब अपने बेटे को सिखाता है। अगर वो पिताजी, अगर वो ठाकुर साहब अपने बेटे को नहीं सिखाते तो वो ठाकुर साहब ही नहीं कहलाते। ध्यान से सुनिए इस वीडियो को, नहीं सुनना चैनल छोड़ के निकलिए, क्योंकि बाजों की महफिल में तितरों का कोई काम नहीं। अक्सर दोस्तों राजपुताना परिवारों में बेटों को बहुत ही ज्यादा एक पावरफुल बनाया जाता है। अगर आप पावरफुल नहीं बनाते, मोटिवेट नहीं करते, तो आपकी परिवार राजपूत परिवार है ही नहीं, तितरों का परिवार है। मेरी बातें बुरा लग रही होंगी, मेरी बातें बुरी लग रही होंगी ना, तो माफी है भाई, मैं ऐसा ही हूँ, मैं ऐसा ही बोलता हूँ ठोक बजा के। सबसे पहले जो ठाकुर साहब होती है ना, इनके खून में बड़ी तपस होती है, क्योंकि राजपूत अक्सर गर्म स्वभाव के होते हैं। बताते हैं कि बेटा कभी भी किसी से मार खा के मत आना, मार चढ़ा के आना। वो क्यों कहते हैं ऐसा, खुद देखिए।
यदि रण में हमें कोई ललकारे तो क्षत्रिय धर्म के अनुसार हम उससे अवश्य लड़ेंगे, चाहे वो स्वयं काल ही क्यों ना हो।
ये होती है राजपूताना परिवार जो ठोक बजा के अपने बेटों को मोटिवेट करते हैं। हम अहिंसा के लिए नहीं कह रहे, हम स्वाभिमान की भावना को बनाते हुए कह रहे हैं, क्योंकि जिस कौम में गैरत नहीं ना, वो तो भेड़ बकरियां होती हैं। तो आप बकरी हो कि शेर हो, खुद फैसला करो। वीडियो अच्छी लगे तो दबा के शेयर कीजिए। हम ऐसी ही वीडियो बनाते हैं। जय जय राजपुताना, हर हर महादेव। जय हिंद।